देती है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होगी। दूसरा जो एक इंपॉर्टेंट है कि एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन, क्योंकि जब तक गांव का रोजगार गांव में नहीं मिलेगा। और दूसरा एक और महत्वपूर्ण है कि जिस तरीके से पिछली सरकार में,
और वित्त मंत्री diya kumari पहुंच चुकी हैं विधानसभा के ठीक बाहर से। ये तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं, जहां पर लगातार विधायकों और मंत्रियों के पहुंचने का सिलसिला जारी है। कुछ ही समय का वक्त रह गया। वित्त मंत्री diya kumari, बिल्कुल
और देखिए Priyanka, वो अपना सूटकेस भी दिखा रही, ब्रीफ केस उनके हाथ में है और मेरून कलर का ये ब्रीफ केस जो हमेशा एक राजनीतिक और कहना चाहिए कि पारंपरिक एक यहाँ पर जो चीज रही है उसको दिखाते हुए गुलदस्ता देकर वहां पर भेंट करते हुए उनका स्वागत किया जा रहा है। diya kumari पहुंच चुकी है विधानसभा के अंदर, वो जाती हुई कुछ ही देर में diya kumari को आप देखेंगे वित्त मंत्री के तौर पर बजट पेश करेंगे। लेखानुदान ये बजट होने जा रहा है और पहली बार वित्त मंत्री के तौर पर diya kumari लेखानुदान बजट पेश करने जा रही है। भजनलाल सरकार का ये पहला बजट है, इसीलिए कई उम्मीदें हैं, उम्मीदों पर खरा उतरेगा। शिक्षा के क्षेत्र में क्या स्वास्थ्य के क्षेत्र में जो उम्मीद लगाए बैठे हैं युवा महिलाएं, उनके लिए कितना बजट ये उम्मीदों पर खरा उतरेगा, ये बहुत महत्वपूर्ण होगा। उनके साथ पूरी जो टीम होती है आ, जो पूरा बजट तैयार करती है अधिकारियों की, वो भी टीम आप देख पा रहे हैं उनके साथ मौजूद है।
बिल्कुल
और देखिए ये ब्रीफ केस बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि इसी में वो सारी प्रतियां हैं, फाइन पॉइंट्स होंगे और इसी में वो पिटारा जब वो खुलेगा तो आखिरकार इस पिटारे से क्या कुछ निकलता है, ये बहुत महत्वपूर्ण होगा देखना। हमारे साथ खास पैनल भी जुड़ा हुआ है, तस्वीरें भी विधानसभा से लगातार लाइव अपने दर्शकों को हम दिखा रहे हैं। ये देखिए अंदर की तस्वीरें हैं और अब यहां से diya kumari एंट्री कर रही हैं सदन के अंदर और कुछ ही देर में अपने दर्शकों को बता दें कि diya kumari बजट पेश करती हुई नजर आएंगी। लेखानुदान ये बजट और ये आ, उनके कार्यालय की तस्वीर भी है जहां पर आपने देखा कि उनके साथ तमाम वो अधिकारी जो कई महीनों से लगातार कड़ी मेहनत करते हैं कि किस तरीके से जो अलग अलग विभागों से सुझाव आए हैं उनको कैसे शामिल किया जाए, फाइन पॉइंट्स बनाए जाए और कैसे जो लाखों करोड़ों लोग हैं उनकी उम्मीदों पर खरा उतरा जाए।
बिल्कुल बिल्कुल मनु, कुछ ही कुछ ही मिनटों का वक्त, अब ये पिटारा खुलने वाला है, कई बड़ी घोषणाएं होने वाली हैं। मिथिलेश जैमिनी जी, आप अपनी बात पूरी करिए, क्योंकि आप लगातार ये भी कह रहे हैं कि न सिर्फ वित्त मंत्री के तौर पर बल्कि वो पूरे राजस्थान को बखूबी समझती हैं और ऐसे में ये माना जा रहा है कि जो लोगों से जुड़े हुए जो हित के योजनाएं हैं उन्हें लेकर बड़े ऐलान संभव हैं।
देखिए diya kumari जी ने जन्म राज परिवार में लिया, लेकिन वो पहली बार विधायक बनी तो पूर्वी राजस्थान में सवाई माधोपुर से, जहां अमरूद पैदा होते हैं, तो किसान का फूड प्रोसेसिंग यूनिट जो एक सपना है, चाहे भरतपुर में सरसों का हो तो सवाई माधोपुर में अमरूद का हो तो बस्सी में टमाटर का हो, तो फूड प्रोसेसिंग यूनिट जो मोदी जी ने कहा है कि गांव में लगनी चाहिए, वो है कोल्ड स्टोरेज गांव में बनने चाहिए।
जी हाँ, हाँ।
उस पर diya kumari, क्योंकि वो खुद जानती है, उन्होंने बहुत रूरल बैकग्राउंड को नीचे से देखा है।
हाँ।
जब वो इंडस्ट्री की बात करते हैं जो राजस्थान की इकोनॉमी का बैकबोन है टूरिज्म, तो टूरिज्म इंडस्ट्री से वो खुद जुड़ी हुई है। और तीसरा इंपॉर्टेंट है कि यहाँ माइंस और मिनरल्स, और वो राजसमंद से एमपी रही है, जहां धरती का धन खूब है, जहां ग्रेनाइट और मार्बल।
हम्म।
तो आप जब वो एमपी थी तब उन्होंने दिल्ली में बखूबी
अपनी परंपरा को
ठीक है, आप कह रहे हैं कि
इस मुद्दे को उठाया।
वो निभा रही है।
वित्त मंत्री
देखिए ब्रीफकेस दिखा रही है, पिंक कलर की साड़ी भी यहाँ पर पहनी हुई प्रियंका, और देखिए कलर से बहुत ज्यादा संकेत भी मिलते हैं। तो क्या मिथिलेश जी पिंक कलर की साड़ी कोई आपको इसमें कोई संकेत छुपा हुआ दिख रहा है?
इसके सभी हिंदुओं ने कहा था कि हमको तीनों स्थान दे दो, और अब श्री राम जन्मभूमि का फैसला भी माननीय न्यायालय ने किया, इनका फैसला भी माननीय न्यायालय करेगा, अच्छा फैसला होगा।
आप भी चाहते हैं?
बिल्कुल साहब।
Thank you.
थे जो कह रहे हैं कि अच्छा फैसला होगा, लगातार बीजेपी की ओर से ये दावे भी किए जा रहे हैं कि जो बजट हम पेश करेंगे, जो लेखानुसार पेश किया जाएगा, वो बहुत ज्यादा अच्छा होने वाला है। हर वर्ग को यहाँ पर ध्यान में रखा जाएगा, फिर चाहे वो युवा हो, चाहे महिलाएं हो, या फिर आम वर्ग जो कि महंगाई से त्रस्त है, उसे लेकर भी कई बड़े ऐलान संभव जताए जा रहे हैं।
मिथिलेश जी, मेरा आपसे सवाल यही है, देखिए वो जो एक परंपरा रही है उसी को निभाती हुई नजर आई है, ब्रीफकेस दिखा रही है, और खास बात यह है कि पिंक कलर की साड़ी में वो आज नजर आई है। कई बार जो पत्रकार होते हैं वो कपड़ों के कलर से भी कुछ संकेतों को भांपने की कोशिश करते हैं। ये गुलाबी पिंक जो है वो महिलाओं से जोड़ के देखा जाता है, तो क्या खास आज फोकस महिलाओं पर होगा मिथिलेश जी?
की बेटी है और इसे पिंक सिटी कहा जाता है, और पिंक कलर की वो साड़ी पहन के आ रही है। और वो जो वैलेंटाइन वीक चल रहा है उसमें नौजवान जानते हैं कि पिंक कलर खुशनुमा माहौल और विकास और प्रेम और सद्भाव को बढ़ाने वाला है।
जी। हम्म।
तो कहीं न कहीं जो पिटारे से सौगातें निकलेगी वो सौगातें राजस्थान के नौजवानों में एक नई ऊर्जा, एक नई स्फूर्ति का संचार करेगी। ये diya kumari जी का साफ संदेश है।
लेकिन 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 मेघा धानुका जी आपके पास आते हुए, क्योंकि आप वित्त विशेषज्ञ हैं, ठीक है,
और राजस्थान का नौजवान जो पिछले पांच साल में सत्रह पेपर लीक होने से त्रस्त था और आरपीएससी, राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, कर्मचारी चयन बोर्ड, उन पर लगाम के लिए कोई ठोस नीति बनेगी।
हम्म
हालांकि केंद्र सरकार नया एक्ट लेके आ चुकी है, लेकिन बजट में क्या नए रोजगार मिलेंगे, ये एक उम्मीद जागी है कि नई सरकारी भर्तियां, निजी क्षेत्र।
हाँ, मेघा धानुका जी, क्योंकि कहा जा रहा है कि सरकार बदली है, ब्यूरोक्रेट्स वही हैं, तो ज्यादा बड़े ऐलान संभव नहीं है, आर्थिक स्थिति भी वही है राजस्थान की।
देखिए देखिए ऐसा नहीं है ब्यूरोक्रेट्स वही है, लेकिन डबल इंजन की सरकार है और diya kumari जी वहां एमपी रही है।
मेघा धानुका जी, अगर आप हमारे साथ जुड़ी हो तो सवाल ये आपसे था। दूसरा देखिए टूरिज्म का जो जिक्र हुआ है, diya kumari को देखकर आपको याद होगा कि फ्रांस के जब राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो आए थे आ, तो वो महल को दिखाती हुई नजर आई थी। तो जाहिर तौर पर टूरिज्म चूंकि इकोनॉमी का बैकबोन राजस्थान का रहा है, आ, आपको क्या लगता है, प्रधानमंत्री ने भी इनिशिएट लिया था, जयपुर में फ्रांस के राष्ट्रपति को यहाँ पर भ्रमण कराया, क्या टूरिज्म पर भी फोकस आज होगा बजट में?
बिल्कुल होना चाहिए मैम।
हम्म।
अगर <clears throat> tourism पे फोकस किया जाता है तो वो हमारा एक इनकम सोर्स है। देखिए, अभी तक हमारे जो लेखानुदान आएगा उसमें एक्सपेंसेस के लिए मंजूरी दी जाएगी, बट इनकम के लिए कहाँ फोकस करना है ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
और टूरिज़्म हमारा मेन इनकम कोर एरिया है जिस पे हमें फोकस करना चाहिए। साथ ही देखिए, जब अभी।